Hello friends, welcome to my channel some useful tips by Jayanti. अक्सर पेरेंट्स को ये कंप्लेन रहती है कि हमारा बच्चा स्कूल में तो पढ़ाई करता है, लेकिन घर में बिल्कुल भी नहीं पढ़ता, बिल्कुल भी नहीं लिखता। जब उसे लिखने के लिए बैठालते हैं तो वो बिल्कुल भी नहीं लिखता। क्या आपने ऐसा का सोचा है कि बच्चा, वही बच्चा स्कूल में तो पढ़ाई कर रहा है, स्कूल में लिख भी रहा है, लेकिन जब हम घर पे उस घर की बात करते हैं तो बच्चे को बिल्कुल भी लिखने में इंटरेस्ट नहीं लेता, तो ऐसा क्यों होता है? आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि बच्चा आपका स्कूल में तो लिखता है, स्कूल में तो पढ़ता है, बट घर पे वो क्यों नहीं पढ़ता है। इससे पहले हम आप आज का वीडियो स्टार्ट करें, अगर आपने मेरे channel some useful tips by Jayanti को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, जब हम स्कूल की बात करते हैं तब आप वहाँ पे देखते हैं कि बच्चे को बैठने के लिए प्रॉपर इक्विपमेंट्स दिए होते हैं, प्रॉपर चेयर होती है, प्रॉपर टेबल होती है, बच्चा उसमें आराम से रिलैक्स होकर के बैठता है। और जब बच्चा वहाँ पर पढ़ाई कर रहा होता है तो बच्चे के जो शोल्डर्स होते हैं उसमें पेन नहीं होता है, उसके नेक एरिया में पेन नहीं होता है। लेकिन वहीं अगर हम बच्चे की बात करते हैं घर में पढ़ाई करने की, तो घर पे अक्सर हमने देखा है कि अक्सर देखा जाता है कि बच्चा जो होता है वो बेड में बैठ करके पढ़ रहा होता है, तो आराम से लेट करके पढ़ रहा होता है, बेड में लेट करके पढ़ रहा होता है, या कहीं नॉर्मल घर में जो चेयर टेबल्स होते हैं उसमें भी बैठ करके पढ़ता है। तो वहाँ पर भी बच्चे की जो गर्दन होती है वो झुक जाती है, जिसकी वजह से जो बच्चे के थोड़ी देर पढ़ने के बाद ही बच्चे के जो नेक में पेन होने लग जाता है, उसके शोल्डर्स में पेन होने लग जाता है और बच्चा बहुत जल्दी थक जाता है, इसलिए बच्चा पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं लेता है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? जब भी हम बच्चे को घर में पढ़ने के लिए बैठा लें, हमें इस बात का ध्यान देना है कि बच्चे को हम प्रॉपर उसकी सिटिंग पोस्चर जो है उसका एक प्रॉपर सिटिंग पोस्चर हो, उसको अच्छे से हम बच्चे को पढ़ने के लिए बैठा लें। उसे एक स्टडी टेबल आप दे सकते हैं घर पे। अगर आपका बच्चा बेड में भी पढ़ रहा है तो बच्चे को स्टडी टेबल दे दीजिए, जिसमें आप बच्चा अपनी बुक्स रख करके कंफर्टेबल होकर के पढ़ेगा। वहीं अगर आपका बच्चा चेयर टेबल में पढ़ रहा है तो आपको इस बात का ध्यान देना है जो टेबल की हाइट हो वो चेयर से थोड़ा ऊंची हो, जिससे बच्चा जब वहाँ पर पढ़ाई करे तो बच्चा कंफर्टेबल होकर के पढ़ाई पढ़ाई करे, बच्चे की गर्दन ना झुके। जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है, वहाँ पे बच्चे का स्कूल का जो माहौल होता है वो अलग माहौल होता है, एक अलग एनवायरनमेंट होता है। वहाँ पे जो टीचर होती है पूरा स्टडी वाला एनवायरनमेंट रहता है, टीचर बच्चे पे कंसंट्रेट करती है। तो आपको जब भी आप बच्चे को पढ़ने के लिए बैठा लें, आपको इस बात का ध्यान देना है कि उस समय आपको अपना कोई भी घर का काम नहीं करना है, आप बच्चे को सिर्फ बच्चे की पढ़ाई में आपको कॉन्सेंट्रेट करना है। तो आप आराम से बच्चे के साथ बैठ करके आप बच्चे को पढ़ाएं, जिससे बच्चे का जो ध्यान है वो पढ़ाई में लगा रहेगा। वहीं अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो बच्चे को आप वर्कशीट, डिफरेंट टाइप्स की वर्कशीट के आपसे पढ़ा सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि बच्चा बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेकर के पढ़ेगा।
और साथ ही में जब भी आप बच्चे को पढ़ाएँ तो फ्रीक्वेंटली आप बच्चे का टेस्ट ले सकते हैं। जैसे आपने बच्चे को कुछ पढ़ाया, उसके बाद आप बच्चे से पूछ सकते हैं कि मेरे को बताओ जो तुमने पढ़ रखा है वो तुम्हें कितना याद हुआ है। और वहीं आप बच्चे को लिखने को दे सकते हैं, जो भी बच्चे ने याद किया है उसे लिखने को दे सकते हैं। इससे बच्चा जो होगा वो अच्छे से ध्यान लगा के पढ़ेगा, उसके उसके माइंड में ये रहेगा कि मेरी मम्मा तो मेरे से सुनने वाली है, मेरी मम्मा तो मेरे से लिख करके चेक करने वाली है मेरा। तो इससे बच्चा आराम से ध्यान, जितनी भी देर, थोड़ा भी देर अगर बच्चा आपका पढ़ेगा तो वो भी थोड़ी देर भी आपका ध्यान लगा करके पढ़ेगा। तो आपको और जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको बच्चे को हर समय पढ़ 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 करके फोर्स नहीं करना है। बच्चा थोड़ी देर भी पढ़े लेकिन ध्यान लगा करके अगर आपका बच्चा पढ़ रहा है तो वो इम्पोर्टेंट है। लेकिन वहीं अगर आप बच्चा, आपका बच्चा स्कूल से आकर के दिन भर बुक्स निकाल के बैठा है लेकिन वो पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, बस आपने उससे कहा पढ़ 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 करके आपने उसे बिठा तो दिया, लेकिन आपका बच्चा बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं कर रहा है, बस उसके आगे से बुक्स खुली हैं, वो इधर उधर उसका ध्यान इधर उधर है, तो वो वाली स्टडी फिर ये चीज़ आपका, अभी तो बच्चा छोटा है, अभी तो सब धीरे धीरे स्कूल की पढ़ाई से चल जाएगा, लेकिन जैसे जैसे आपका बच्चा पढ़ बड़ा होगा तो ये सारी बातें बच्चे की हैबिचुअल हो जाएगा इन सारी बातों का, और फिर आपका बच्चा पढ़ने में बिल्कुल भी ध्यान नहीं लगाएगा। तो आपको इस बात पे बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, आपको फोर्स नहीं करना है बच्चे को कि बच्चा आपका बहुत देर तक का पढ़े, लेकिन आपको इस बात, बात पे फोकस करना है कि जितनी भी देर पढ़े, आधा घंटा या एक घंटा, तो जितनी भी देर आपका बच्चा घर पे पढ़ाई करे तो उतनी देर अच्छे ढंग से पढ़ाई करे। बच्चे को पढ़ करके उसका जो बेनिफिट है वो मिल रहा है नहीं या फिर नहीं मिल रहा है, उस बात पे ध्यान देना है। बाकायदा इस बात पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है कि आपका बच्चा कितनी देर पढ़ रहा है। और जो नेक्स्ट नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि पढ़ाई के साथ साथ आपको बच्चे को और भी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करना चाहिए। जैसे आपको पढ़ाई के साथ साथ अलग अलग लर्निंग एक्टिविटीज़ होती हैं, वहाँ पर आप बच्चे को इन्वॉल्व कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि बच्चा खेल खेल में ही बहुत सारी चीज़ें सीख जाएगा। वहीं जैसे अगर आप बच्चे को कोई स्पेलिंग, कोई बड़ी स्पेलिंग है, बच्चे को वो लर्न नहीं हो रही है, तो आप उसे अपने साथ उसे लर्न करवाइए, फिर उसे आप लिखा सकते हैं। उसके अलावा आप बच्चे को ऐसा दे सकते हैं कि वो वही स्पेलिंग बच्चे को आप कुछ वर्ड्स तोड़ तोड़ के दे सकते हैं। उसमें से आप कुछ वर्ड्स आप लिख दीजिए, कुछ बच्चे बच्चे के लिए ब्लैंक छोड़ दीजिए, तो बच्चा जब उन्हें याद करने की कोशिश करेगा तो ऐसे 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 धीरे धीरे वो स्पेलिंग भी उसको लर्न हो जाएगी। इस तरीके से काफ़ी एक्टिविटीज़ हैं। जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है कि आपको बच्चे की स्टडी का एक शेड्यूल बनाना है, बच्चे की स्टडी का एक टाइम टाइम टेबल बनाना है। जब भी आप उस टाइम पे बच्चे को पढ़ने के लिए बैठा लेंगे तो बच्चा आपको पढ़, पढ़ाई करते समय नखरे बिल्कुल नहीं दिखाएगा और वो आराम से पढ़ लेगा।
उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है, जब भी आप बच्चे को पढ़ने के लिए बैठा ले, बुक्स का पहाड़ लेकर के मत बैठ जाइए। आपको इस बात का ध्यान देना है कि आप जो बच्चे को जो सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, उसी बच्चे की, उसी सब्जेक्ट की बुक बच्चे की निकालनी है। तो इससे बच्चे के दिमाग में ये रहेगा कि यार मेरे को तो थोड़ी सी पढ़ाई करनी है तो बच्चा आराम से पढ़ाई कर लेगा और आपको परेशान भी नहीं करेगा। वहीं अगर आप बहुत सारी बुक्स लेकर के बैठ जाएँगे तो बच्चे के दिमाग में रहेगा, अरे मेरे को तो इतनी ज़्यादा पढ़ाई करनी है। और जहाँ से आप बच्चे को पढ़ने के लिए बैठा लेंगे, वहीं से बच्चे के पढ़ने, पढ़ाई में नखरे स्टार्ट हो जाएँगे। जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जब भी आप बच्चे को पढ़ने बैठा ले तो बच्चे को पढ़ाने से पहले आपको बच्चे का होमवर्क कंप्लीट करवा देना है। नहीं तो आप बच्चे को पढ़ने बैठा लेंगे और बच्चा अपना होमवर्क लेकर के बैठ जाएगा। तो अगर आप बच्चे को पहले ही होमवर्क कंप्लीट करवा देंगे तो आप बच्चे को आसानी से पढ़ा पाएँगे और बच्चा होमवर्क लेकर के नहीं बैठेगा और जो भी आप बच्चे को पढ़ाएँगे वो उसको याद हो जाएगा। और इस तरीके से आप बच्चे का होमवर्क करने का टाइम और पढ़ाई करने का टाइम दोनों को सेपरेट कर दीजिएगा। ये थे कुछ टिप्स जिन्हें अगर आप अपनाते हैं तो जिस तरीके से आपका बच्चा स्कूल में पढ़ाई में इंटरेस्ट दिखाता है, उसी तरीके से घर पे भी पढ़ाई पे इंटरेस्ट दिखाएगा। और आपका ये जो कंप्लेन रहती है कि अक्सर पेरेंट्स की हमारा बच्चा स्कूल में तो अच्छे से पढ़ाई कर लेता है, लेकिन घर पे बिल्कुल भी नहीं पढ़ता है, ये कंप्लेन काफ़ी हद तक का रिजॉल्व हो जाएगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ फ्रेंड्स, और अगर आपने मेरे channel some useful tips by jayanti को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आपसे कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। Thank you for watching.